आज शामनेकूम, मेरा नाम तयाब है और यह है Samsung Galaxy A32 की unboxing और हमारे first impressions यहां दोस्तों Samsung Galaxy A32 पाकिस्तानी market में launch कर दिया गया है, काफी aggressive price रखी गई है और मुझे यह device बहुत जादा interesting लगती है, तो make sure वीडियो को शुरू से लेकर एंट तक जरूर देखेगा, अब यहां बेग Galaxy A31 जब आया था तो उसकी भी price तकरीबन 40,000 थी लेकिन उससे काफी जादा specs को improve कर दिया गया है, दोस्तों वहां पे आपको 4GB 128GB RAM मिलती थी, जबके A32 में आपको 6GB RAM के साथ 128GB built-in story देखने को मिलती है, colors की बात करें तो 4 खुबसूरत colors में यह phone आता है, black, white, violet और हमारी आ 3Hz का refresh rate अखा लिया है, तो आज करेंगे हम इसकी unboxing, साथ ही साथ मैं आपको दूँगा इसका quick review और देखेंगे कि Samsung Galaxy A32 हमें consider करना चाहिए या नहीं, इससे बहले कि हम इसकी unboxing की तरफ चलें, चैनल पर नहीं हैं तो subscribe कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकर तो आप लोगों को जादा बोल नहीं करता है, और हम चलते हैं Samsung Galaxy A32 को unbox करने है, तो सबसे बहले जलते हैं इसके box की तरफ जहां पे आपको Galaxy A32 लिखा मिल रहा है, Samsung के official product का भी sticker लगाया गया है, साथ ही साथ ही साथ जौंग का 12GB data भी आपको free में मिलेगा, बैक साथ पर चले इसको unbox और देखने हैं इसकी first look और first impressions कैसे हैं, सबसे पहले आपको एक warranty card देखने को मिलेगा, इसकी seals को open कर लेते हैं, सबसे पहले इसकी lid को open कर लेते हैं, सबसे पहले आपको एक folder देखने को मिलेगा, जिसके अंदर आपको कुछ user manuals देखने को मिलेगी है, आगे चलके आ आपको आपका Samsung Galaxy A32 में लेगा फिलार रखे लेते हैं इसको साइट के एक नज़र बॉक्स में देख लेते हैं कि इसमें और क्या है एक SIM Ejection Tool देखने को मिलेगा USB A टाइप टो USB C टाइप चारजिंग केबल देखने को मिलेगी साथी साथ बॉक्स में से आपको एक 15 वाट का पावर बेक देखने को मिलेगा इसके लावा इसके बॉक्स में और कुछ नहीं है तो दोस्तों हम चलते हैं हम अपने Samsung Galaxy A32 की तरफ वापिस से यहाँ पर कुछ हाइलाइटिंग फीचर्स को मेंशन किया गया है इंफिनिटी यू डिस्प्लेई है कॉट कैमरा है और आउन स्क्रीन फिंगर प्रिंट सेंसर है इसको इसके कवर से निकाल लेते हैं जी हाँ दोस्तों यह है हमारा Samsung Galaxy A32 और देखने में मुझे काफी नई लुक लग रही है का मईंषिक प्लास्टिक की बिनाई गई गई है सियं ऍेर की अकर बूस के साहरे में फोन दोसों एक वक्त मेंखने मेम्री कार्ट को भी ब्लास्टिक के सकते है याद रहे कि यहाँ एक टीबी तक का मेमरी कार्ड आप यूज़ कर सकते हैं तो अगर दोस्तों यहां पर फॉन के हैंड फिल की बात कि जाए तो हैंड फिल काफी कमफर्टेबल है और फॉन का बेट 184 ग्राम है देखने में मुझे काफी जबरदस लग रहा है इसके बाकी कलर स्पेशली वाइट पर 4 इंचिस का सूपर एम बेट डिस्पेश रखा गया है जहां पर आपको 90 हर्ट का रिफरेश रेट देखने को मिल जाता है अभी इंटरस्टिंग चीज है कि इस पराइस डिस्पर डिस्प्रीले डिस्पले प्राइट के साथ 90 घ्रस रफ्रेश रेट भी देखने को मिलत दोस्तों यहां पर अगर हम इसके screen to body ratio की बात करें तो 84.6% रखी गई है बैजल काफी थे नहीं है और चिन मुझे थोड़ी सी मोटी लग रही है लेकिन overall यहां पर मुझे इसका display काफी कमा लग रहे है के साथ 128GB built-in storage है साथ यहां पर MediaTek Helio G80 chipset लगाया गया है जो के बारा नाइनो मेटर के architecture पर बेस्ट है और माली G52 का GPU लगाया गया है अब दोस्तों G80 हमने पहले भी काफी साई devices में देखा एवन हमने 30,000 पे की devices में भी देखा और उसकी performance काफी जबरदस थी देखना यह है कि Samsung ने इसको मजीद इतना optimize कि और इस phone में जो के 40,000 पे का है इसकी performance कैसे रहती है अब दोस्तों यहां पर बात कर लेते हैं हम इसके security features की तो Samsung Lexi A32 में आपको face unlock और fingerprint दोनों ही support में लेगी अब यहां पर क्योंके super AMOLED display है तो fingerprint sensor in display है देखते है कैसी speed निकल के सामने आती है जी यहां दोस्तों कुछ खासी अच्छी speed नहीं लगी मुझे first impressions में next time देखते हैं क्या speed निकलती है और दोस्तों अब काफी बेतर हो गया और फॉरन से unlock कर रहा है काफी थोड़ा सा time ले रहा है लाइक आप इसको flagship devices से compare नहीं कर सकते लेकिन काफी normal speed है बहुत ज्यादा तेज नहीं कह सकता बहुत ज्यादा slow नहीं कह सकता अब दोस्तों यहां बहुत बात कर लें इसके face unlock की तो वह भी मैंने enroll कर लिया और face unlock की speed भी normal है बहुत ज्यादा तेज नहीं है थोड़ा सा time ले रहा है आपके face को detect करने में और overall face unlock और fingerprint की speed normal है बहुत ज्यादा तेज नहीं कह सकता बहुत ज्यादा slow नहीं कह सकता तो दोस्तों आगे चलके बात कर लेते हैं हम इसके main feature इसके camera's की तो Samsung Galaxy A32 में back side पे आपको quad camera setup देखने को मिलता है जहां पे main sensor 64 megapixels का लगाया गया है ultra wide lens 8 megapixels का है 5 megapixels का macro shots के लिए lens है और 5 megapixels का depth sensor है front side के अगर बात करें तो 20 megapixels का selfie shooter लगाया गया है खोल के देख लेते हैं इसके camera को देखते हैं कौन-कौन से mods available हैं दोस्तों सबसे पहले यहां पे portrait mod है जो के मुझे काफी पसंद है और इसमें हमें अपनी selfie लेके दिखूँगा जियां दोस्तों यहां पे हमने portrait mod में एक selfie लिया है और यहां पे result मुझे काफी शानदार लग रहा है जियां दोस्तों काफी detail प्रोवाइड कर रहा है 20 megapixels का selfie shooter है और यहां पे background को काफी जबरदस तरीके से बुके की है तो वराल front camera के result से मैं अभी indoor में तो satisfied हूँ यहां को photo's Mac देखने को मिलता है जहां पे आप ultra-wide lens को अ कर सकते हैं और जाल मौड को long कर सकते हैं maximum यहां फेँ आप 10 एक जूम कर सकते हैं उसके यहां पे आगर हम चलें इसके अगले अगले देखने मॉड में या व्लॉगिंग कर रहे हैं तो आपकी वीडियो काफी स्टैबलाइज आएगी शेकी नीनी आएगी आगे जाके मोर में देखें तो यहां पर भी काफी सारे मॉड्स आपको देखने को मिलते हैं प्रो मॉड है जिसमें आप मैनुमली सेटिंग करके काफी जबर्दस पिचर ले सकते हैं पैनोरामा है फूड मॉड है नाइट मॉड है मैक्रो मॉड है स्लो मॉड भी है यहां पर तो इस प्राइस रेंज में 42,000 पर की प्राइस रेंज में यह जिवाइस मुझे जिस्टिफा प्राइस लग रही है क्योंकि 42,000 में आपको सैमसंग की 6GB RAM के साथ 128GB built-in storage device मिल रही है जिसमें 64 Megapixels का आपको मेल सेंसर मिलता है 20 Megapixels का selfie shooter मिलता है Super AMOLED display मिलता है जिसमें 90 Hz का refresh rate है तो यह सारी चीजे मिला के काफी सुपर डिवाइस निकल के सामने आई है तो फरहल मेरी opinion में यह डिवाइस value for money है और definitely आप इसको ले सकते हैं आपको problem नहीं करेगी बाकि इसका gaming review इसका full review इसका camera test अगर आप लोग बहुत जादा कमेंट करेंगी तो वह चैनल पे अलग से अपलोड कर दूँगा आप लोग